C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक तेरह, सफ़ा नंबर अठहत्तर, हवाई जहाज़।
वो देखो हवाई जहाज़ आ रहा है। कोई गीत उड़ते हुए गा रहा है। नज़र आता है दूर से यूँ फिजा में। कोई चील उड़ती हो जैसे हवा में। परिंदों के मानिंद परदार है, पर उनसे सिवा तेज रफ्तार है। यहाँ है अगर आज तो कल वहाँ है, परिंदों में इसकी सी तेज़ी कहाँ है। बहुत दूर उड़ता है जब ये हवा पर, नज़र आता है एक धब्बा फिजा पर। जवां हो के हम भी चलाएँगे इसको, खरीदेंगे इसको, उड़ाएँगे इसको। हवाओं पे उड़ते फिरेंगे जहाँ में, कभी इस ज़मीं पर, कभी आसमां में। अख्तर शीरानी। इस सफ़े पर बाईं जानिब एक हवाई जहाज़ की तस्वीर दी गई है और इस सफ़े के आखिर में एक बच्चा हवाई जहाज़ को उड़ाते हुए दिखाया गया है।
सफ़ा नंबर उनासी, मश्क, पढ़िए और समझिए।
गीत,
तराना, नग़मा।
फिजा,
ज़मीन और आसमान के दरमियान का हिस्सा।
मानिंद,
तरह, जैसा।
परदार,
पर वाला।
सिवा,
ज़्यादा, अलावा।
जहाँ।
दुनिया।
इस मश्क के सामने एक बच्चे की तस्वीर दी गई है जिसने अपने हाथ में खिलौना हवाई जहाज़ ले रखा है।
सोचिए और बताइए।
एक, हवाई जहाज़ को किस परिंदे की तरह बताया गया है?
दो, शायर को उड़ते हुए हवाई जहाज़ की आवाज़ कैसे लगती है?
तीन, बच्चे जवान होकर हवाई जहाज़ के साथ क्या करना चाहते हैं?
चार, जब आप हवाई जहाज़ देखते हैं तो आप क्या सोचते हैं, लिखिए।
पाँच, हवाई जहाज़ का ईंधन अलग होता है और ऐसी कौन सी गाड़ियाँ हैं जो बगैर ईंधन के चलती हैं?
सफ़ा नंबर अस्सी। मुनासिब लफ्ज़ों से मिसरे मुकम्मल कीजिए।
एक, कोई खाली जगह उड़ते हुए गा रहा है।
दो, जवां हो के हम भी, खाली जगह, इसको।
तीन, खाली जगह इसको, खाली जगह इसको।
चार, हवाओं पे उड़ते खाली जगह जहाँ में।
पाँच, कभी इस खाली जगह पर कभी खाली जगह में।
हम आवाज़ अल्फाज को मिलाइए।
फिजा, परदार, कहाँ, चलाएँ, आ रहा।
वहाँ, उड़ाएँ, गा रहा, रफ्तार, हवा।
इस मश्क के सामने एक लड़की हाथ में खिलौना हवाई जहाज़ लिए हुए खड़ी है। असातिज़ा के लिए हिदायात। बच्चों से आमद रफ्त के ज़राए पर गुफ्तगू की जाए। हवाई जहाज़ नज़्म की तस्वीरों को तवज्जो से देखने और समझने के लिए कहा जाए। परदार, रफ्तार लफ्ज़ों से तुकबंदी करते हुए नई नज़्म लिखवाएँ।
सफ़ा नंबर इक्यासी। दी हुई तस्वीरों के बारे में एक एक जुमला लिखिए।
पहली तस्वीर एक चील की है, दूसरी तस्वीर एक बादल की है, तीसरी तस्वीर में एक रेलगाड़ी दिखाई गई है, चौथी तस्वीर भारत के झंडे की है, पांचवी तस्वीर में एक कश्ती है, छठी तस्वीर एक हवाई जहाज़ की है और सातवीं तस्वीर में एक मछली है।
सफ़ा नंबर बयासी। नीचे दी हुई तस्वीरों में रंग भरिए। यहाँ नीचे तीन तस्वीरें दी गई हैं। पहली तस्वीर साइकिल की है, दूसरी तस्वीर कार की है और तीसरी तस्वीर हवाई जहाज़ की है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.